आज हम लोग बात करेंगे Hostinger के नए डेटा सेंटर के बारे में जो अभी India में लॉन्च हुए हैं, उनकी परफॉर्मेंस कैसी है और क्या आपको India के डेटा सेंटर पर स्विच करना चाहिए कि नहीं। हाय गाइस, मेरा नाम है KRIPESH Adwani। यहाँ पर मैं web hosting के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। Hostinger के बारे में मैंने काफ़ी कुछ कवर किया है इस चैनल के ऊपर। इसका ये डिटेल्ड रिव्यू नहीं है, डिटेल्ड रिव्यू मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, आपको आई बटन पे मिल जाएगा। डिटेल्ड Blog आर्टिकल भी मिल जाएगा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे। आज हम लोग स्पेसिफिकली बात करेंगे कि इन्होंने अभी रिसेंटली India में अपने डेटा data centers को लॉन्च किया है। Mumbai में इनके data centers है। तो आज हम लोग देखेंगे कि उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, क्या आपको स्विच करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, या फिर क्या आपको जो सिंगापुर वाले data centers है वो use करने चाहिए। तो मैं आपको लेके चलता हूँ सीधे इनकी वेबसाइट के ऊपर। वैसे ये आज का एक नया सेटअप है, मैं कुछ नई चीज़ें ट्राई कर रहा हूँ। Do let me know if it is okay. And अभी पूरा फाइनलाइज नहीं हुआ है, अभी चल रहा है इस पर, और थोड़ी नॉइज़ भी आ सकती है बाहर से, so I am really sorry for that, but we will work on it और देखेंगे और क्या क्या यहाँ पर इंप्रूवमेंट किए जा सकते हैं। Coming on to the blog, ये रहा Hostinger का Blog. यहाँ पर इन्होंने बताया कि नए data centers आ गए हैं, ये लॉन्च हुए थे जनवरी 19 में, और यहाँ पर इनके जो नए data centers हैं वो Mumbai में आ गए हैं। और नीचे जाते हैं तो उन्होंने बताया कि जो इनके बाकी सारे data centers हैं, जो रैम स्टिक्स जो use कर रहे हैं, एस एस डी ड्राइव जो use कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी जो है वो सब वही सेम है जो बाकी सारे data centers में use हो रही है। So that is really good. मैं अपने प्लान के बारे में बात करूं तो मेरे पास इनका बिजनेस web hosting वाला प्लान है जो मैंने India के डेटा सेंटर्स पे लिया है। एंड इसके बेस्ट बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे, इसका डिस्काउंटेड कूपन कोड भी मिल जाएगा और मेरे Training Program में कैसे एंट्री लेनी है वो सब आपको नीचे मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक Hostinger नहीं use किया है तो सारे important links, discount coupon code, कैसे सीखना है, कैसे करना है, वो सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। आप लोग वहाँ से जाके परचेस कर सकते हो और Training Program में भी फ्री एंट्री ले सकते हो। कूपन कोड है KRIPESH, उससे आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट कूपन डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो मेरा जो प्लान है वो है बिजनेस web hosting का प्लान है, ये मैंने लिया है जो India के data centers के ऊपर है। और जो मेरी वेबसाइट है वो ये मैंने सेटअप करी है K P test host four dot I C U. इस पर ही मैंने अपने सारे टेस्ट किए। मेनली मैंने यहाँ पर तीन टेस्ट किए, Speed Test किया है, Load Test किया है और Uptime टेस्ट इसका चल रहा है। Speed Test के बारे में बात करूं तो यहाँ पर जो मुझे स्पीड्स मिली है वो है eight thirty two M S की, जो कि बहुत अच्छी है। यहाँ पे मैंने India से इसका Speed Test किया था तो बहुत अच्छी स्पीड मिली है। तो डेफिनेटली India में जो data centers है उसका यहाँ पर आपको फ़ायदा मिलेगा इन टर्म्स ऑफ स्पीड। काफ़ी अच्छी स्पीड देखने को मिल रही है अंडर वन सेकेंड Hostinger के ऊपर India के डेटा सेंटर पे। That is really amazing, I am really happy to see this, क्योंकि Hostinger India में काफ़ी ग्रो भी कर रहा था, तो अब इतने अच्छे data centers आ गए हैं तो होस्ट जो India की audience है, अगर आप India की audience टारगेट कर रहे हो, this speed बहुत अच्छी है। मीन्स फास्ट कॉमेट और केमी क्लाउड जितनी यहाँ पर हमें स्पीड देखने को मिल रही है। और जो मैंने डिफॉल्ट Cache सेटिंग्स use करी थी वो थी light speed server, light speed cache plugin है। डिफॉल्ट सेटिंग्स के ऊपर कुछ इंस्टॉलेशन मैंने ऊपर से नहीं किया है।
Then load test मैंने इसका करके देखा तो यहाँ पर हमने 50 वर्चुअल यूज़र्स भेजे जिसमें रिक्वेस्ट अराउंड 8200 करी गई। कोई भी एच टी टी पी फेलियर नहीं हुआ, that is really good. Request भी यहाँ पे काफ़ी सारी गई है। पीक रिक्वेस्ट यहाँ पे 41 है, which is again very good. Response time यहाँ पे 299 एम एस का है। एक जो मुझे प्रॉब्लम थी वो ये थी कि रिस्पॉन्स टाइम यहाँ पर मेरा ऑटोमेटिकली बढ़ गया था जब मेरे 40 वर्चुअल यूज़र्स के अराउंड गए थे, 43, 43, 44 पे यहाँ पे रिस्पॉन्स टाइम मेरा थोड़ा इंक्रीज़ हो गया था कि एकदम से जो छः एम एस चल रहा था वो एकदम से पाँच सौ नौ सौ एम एस तक पहुँच गया था। और कुछ टाइम तक ये रहा, फिर देन फिर से ड्रॉप हुआ, फिर आखिरी में फिर जाकर के थोड़ा अप हुआ, फिर ड्रॉप हो गया। तो ये रिस्पॉन्स टाइम ठीक है, चलता है, बट तो अच्छी बात है कि बहुत सारे यहाँ पे स्पाइक्स नहीं हुए बीच में, आखिरी में थोड़ा रिस्पॉन्स टाइम बढ़ा है। तो एक्टिव यूज़र्स की बात करूँ तो ये अराउंड एट्टी हंड्रेड तक एक्टिव यूज़र्स ले लेना चाहिए मेरी ओपिनियन में, और इसकी परफॉर्मेंस थोड़ी और इम्प्रूव हो सकती है। मतलब it is decent, load test is decent, लेकिन कंपेयर करूँ इसको यूएस के सर्वर्स से तो उसकी जो लोड परफॉर्मेंस थी वो ज़्यादा अच्छी थी मेरे एक्सपीरियंस में। आई होप यहाँ पे भी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस हमें मिले इन फ्यूचर, बट अभी के लिए ठीक है। अप टाइम के बारे में बात करूँ तो मैं इसका अप टाइम चेक कर रहा हूँ हर थर्टी सेकेंड्स में। एट प्रेजेंट यहाँ पे अराउंड ग्यारह दिन ही हुए हैं मेरे पास ये सर्वर आए हुए, तो सिर्फ मैं इसका यहाँ पर अभी पिछले बारह दिन की बात करूँ तो हंड्रेड परसेंट मिला है, कोई डाउन टाइम नहीं है, विच इज़ रियली गुड. और बाकी मैं इसका रेगुलरली अप टाइम चेक कर रहा हूँ, हर महीने मैं इसको अपडेट कर दूंगा अपने ब्लॉग के ऊपर। ये रहा मेरा ब्लॉग, यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा सिंगापुर सर्वर्स का क्या अप टाइम है, वो अब रेगुलरली अपडेट हो रहा है हर महीने। देन यूएस सर्वर्स का क्या अप टाइम है, वो रेगुलरली अपडेट हो रहा है यहाँ पर हर महीने। अब यहाँ पर India के सर्वर्स भी आ जाएंगे, वो भी रेगुलरली अपडेट होंगे every month. Now coming on to the bottom line, India के जो data centers है वो अच्छे हैं, आप लोग उस पर स्विच कर सकते हो। स्पीड यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी अगर आपकी audience आ रही है India से। Load testing is decent, थोड़ा इंप्रूवमेंट, थोड़ा माइनर इंप्रूवमेंट किया जा सकता है, बट फिर भी अच्छी है for the price, it is really good. Namecheap, easy W P से काफ़ी अच्छी, ए टू होस्टिंग से भी मुझे अच्छी लगी है ये। अप टाइम भी इसका अच्छा है, अभी तक तो अच्छा ही मिला है मुझे। सो, अगर आपकी audience आ रही है India से तो डेफिनेटली यहाँ पर आप लोग स्विच कर लो India के data centers के ऊपर, आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। अगर आपकी audience आ रही है वर्ल्ड वाइड तो सिंगापुर ही रहने दो, वो अच्छा है। अगर आपकी audience यूएस से आ रही है तो यूएस के डेटा सेंटर ले लो। India पे तभी स्विच करो अगर आपकी जो मेजॉरिटी audience है एट्टी परसेंट से अगर आपकी ऊपर audience India से आ रही है तो फिर India के यहाँ पे data centers ले लो। मैंने ले लिए, मैंने अपने यहाँ पर कुछ वेबसाइट्स भी शिफ्ट कर दी है जो मेरे India Indian यूज़र्स को यहाँ पे सर्व कर रहे हैं। So that is it for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए लिंक्स आपको, इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे। And I will see you guys in the next one. Good bye.